हेलो एवरीवन, एक और अपडेट आई हुई है ssc की तरफ से। जिन कैंडिडेट का एग्ज़ाम सीएचएसएल का, ठीक है, मैं सीएचएसएल की बात कर रहा हूँ, उसके रिगार्डिंग एक नोटिस आया है, आप पढ़ सकते हो, ये आज का नोटिस है। Important notice regarding change of examination centre, ठीक है, एग्जामिनेशन सेंटर के बारे में यहाँ पे बात करी जा रही है। तो मैं इसको डाउनलोड कर लेता हूँ और फिर देखते हैं भी इसमें क्या लिखा हुआ है। एक बार जो भी आपके लिए इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है मैं बता देता हूँ यहाँ पे। तो देख सकते हो कि ये जो एग्ज़ाम आप देख सकते हो भी C H S L tier one है ना, 2019 वाला, फिर ये आपका हो गया जेई का हो गया, SSC जेई का, फिर स्टेनो का सी एन डी वाला, फिर आप देख सकते हो भी सिलेक्शन पोस्ट फेज एट्थ हो गया हमारे पास, और ये सी जी एल का टीयर टू हो गया 2019 का। तो ये जो एग्ज़ाम जो शेड्यूल्ड हुए थे उस टाइम पे, और आपको पता है कि कोरोना की वजह से क्या हुआ था कि एग्ज़ाम उस टाइम पर कंडक्ट नहीं हो पाए थे। तो यहाँ पे आप थर्ड पॉइंट देख सकते हो। थर्ड पॉइंट क्या लिखा था कि यहाँ पे काफ़ी स्टूडेंट ने क्या किया है, यहाँ से उनको रिक्वेस्ट सेंड करी है कि सर एग्ज़ाम जो सेंटर हमने मतलब कोरोना के पहले डाले थे, आप प्लीज़ उसको कुछ चेंज करवाने का ऑप्शन दीजिए ताकि हम लोग एग्ज़ाम दे सकें। क्योंकि आपको पता है कि अगर उस टाइम पर आप दिल्ली में रह रहे होंगे तो आपने जो सेंटर डाला होगा वो दिल्ली डाला होगा, कोई इलाहाबाद रह रहा होगा तो वो इलाहाबाद डालेगा, है ना। इस तरीके से आपने उस टाइम पर प्रेफरेंस रखा था। लेकिन आप जब कोरोना आ चुका है तो उसकी वजह से क्या हुआ, अभी आप यही रिक्वेस्ट कर रहे हो कि आपका जो सेंटर है वो आपके होम टाउन के आसपास हो जाए ताकि आप एग्ज़ाम अपना दे सकें। तो यहाँ पे आप देखो थर्ड पॉइंट देख सकते हो कि इस चीज़ को उन्होंने मान लिया है, और यहाँ पे आप अपना सेंटर को मॉडिफाई कर सकते हो। और जो डेट रखी है वो 18 से 20, ध्यान रखना है 18 से 20 बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप इसको किसी भी तरीके से ध्यान रखना। अदरवाइज अगर आप 18 से 20 के टाइम पे अपना सेंटर चेंज नहीं कर पाते हो, जिनको करना है, ठीक है, जिनको करना है, हो सकता है कि भाई बहुत सौ ने अपने घर के आसपास ही सेंटर रखो, लेकिन जिसको करना है तो भैया अट्ठारह से बीस दिन, मतलब तीन दिन का समय आपको दिया जा रहा है। आज हो गई सोलह तो कल सत्रह और अट्ठारह, है ना, मतलब परसों से आपको भी हाल हाल में अपना परसों ही इसको कर देना ताकि आपको जो सेंटर आप चाहते हो वो सेंटर मिल जाए और आपको कोई प्रॉब्लम ना हो ट्रैवलिंग में भी, ठीक है। तो ये आपके पास एक इन्फॉर्मेशन है, तो आप इसको देख सकते हो और इसको भी शेयर कर दीजिएगा इस वीडियो को। जो भी आपके फ्रेंड्स वगैरह जो प्रिपरेशन कर रहे हैं उनको आप उनको बताइए कि इस तरीके से सेंटर चेंज करने का ऑप्शन आ रहा है ताकि वो भी अपना एग्ज़ाम सही से दे सकें। तो कहने का मतलब क्या है कि जो भी आप लोग ये ट्विटर कैंपेन में पार्टिसिपेट कर रहे हो उस चीज़ पर मतलब क्या है कि गवर्नमेंट नज़र रख रही है, मतलब उसको दिखने लग गया। अभी देख सकते हो कि एनटीपीसी का आ गया, वहाँ पे आप प्रोविजनल एक्सेप्ट अपना फॉर्म स्टेटस देख सकते हो। उसी तरीके से ssc ने भी देखो यहाँ पे नोटिस निकाला है। मतलब क्या है कि चीज़ें आपके टाइम से हो जाएंगी, तो बस पॉजिटिव रखिए, अपने आप पे बिलीव रखिए और जो आप कर रहे हो बस करते रहिए, ठीक है। तो चलिए भी इसको शेयर कीजिएगा। चैनल अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ आपको सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपके पास ये जैसी इंपॉर्टेंट अपडेट वगैरह आती हैं वो आपको मिलती रहें। और भी चीज़ें हैं, ठीक है, आप जब जुड़ेंगे तो आपको और भी पता लगेगा। So thank you.